जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube परिवार RS STUDY TRICK परिवार में। और जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हो, रोजाना की भांति राम सिंह यादव की पुस्तक को कंटिन्यू करते हुए हम लेकर आए हैं आप सभी के सामने 33वें पेपर के पूरे 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तथा उनसे संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य और गणित और रीजनिंग से संबंधित प्रश्नों के कॉन्सेप्ट और ट्रिक के साथ हल। तो रोजाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की पल पल की अपडेट आप तक समय पर पहुंचती रहेगी, क्योंकि ये वीडियो आपको रोजाना शाम 9 बजे मिलेगा, जिसके हम 32 पेपर कंप्लीट कर चुके हैं और आगे भी ये कंटिन्यू चलने वाला है। साथ ही इन सभी की पीडीएफ फाइल और अनेक प्रकार के नोट्स पाने के लिए आज ही हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसके साथ आप यदि हेराल्ड पुस्तक के पूरे 50 पेपर और राम सिंह यादव की पुस्तक के पूरे 50 पेपर देखना चाहते हो तो उनकी प्ले लिस्ट का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर देख सकते हो, या फिर आप सीधे चैनल पर जाकर वहां से प्ले लिस्ट चेक कर सकते हो, वहां पर भी आपको मिल जाएगी। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर। पहले पार्ट में हम जीके के 15 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तथा उनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों की चर्चा करने वाले हैं। तो जीके का पहला प्रश्न, यह पहला भाग है सामान्य ज्ञान का, और जिसका पहला प्रश्न दिया गया है आपकी स्क्रीन पर आपके सामने। अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, किसको दिया जाता है? विशिष्ट खिलाड़ियों के लिए, कवियों के लिए, वैज्ञानिकों के लिए या फिर अभिनेताओं के लिए। तो आपको पता है खेल क्षेत्र में एक तो होता है आपका अर्जुन अवार्ड और एक होता है द्रोणाचार्य पुरस्कार। तो आपको पता है कि द्रोणाचार्य क्या थे? अर्जुन के गुरु थे। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार विशिष्ट कोच को दिया जाता है और अर्जुन पुरस्कार किसको दिया जाता है? विशिष्ट खिलाड़ी को दिया जाता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। इसके अलावा खेल क्षेत्र के सर्वोच्च सम्मान की बात करें तो वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था, जिसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। और खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है। किसकी जयंती पर मनाया जाता है? यह भी मेजर ध्यानचंद की जयंती पर मनाया जाता है। आपको याद रखना होगा कि पिछले वर्ष से हाल ही में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 7 अगस्त को एक दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है भाला फेंक दिवस, क्योंकि उसी दिन क्या हुआ था, नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था भाला फेंक में। आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताना होगा कि नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर भाला फेंका था उस दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि कश्मीर घाटी का मुख्य शहर कौन सा है? पठानकोट, श्रीनगर, कुपवाड़ा या इनमें से कोई नहीं। तो कश्मीर घाटी का मुख्य शहर कौन सा है? श्रीनगर है, जो कि किस नदी के किनारे स्थित है? ये आपके झेलम नदी के किनारे है। झेलम को वैदिक काल में वितिस्ता कहा जाता है और झेलम के किनारे ही कौन सा युद्ध हुआ था? हाइडेस्पीच का युद्ध हुआ था। किस किस के मध्य हुआ था? अलेक्जेंडर सिकंदर और पोरस के मध्य हुआ था। पोरस को स्वाभिमान के राजा के नाम से जाना जाता है। झेलम का राजा था उस समय पोरस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को मध्य रात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है? जापान, स्विट्जरलैंड, नॉर्वे या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यदि बात आए उगते सूर्य का देश तो वो जापान को कहा जाता है, परंतु मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? नॉर्वे को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नॉर्वे की राजधानी क्या? नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। जापान की राजधानी टोक्यो है। स्विट्जरलैंड की राजधानी क्या है? आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडक उपनिषद, ऋग्वेद, न्याय सूत्र या फिर सामवेद। तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? आपके मुंडक उपनिषद से लिया गया। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। ऋग्वेद क्या है? सबसे प्राचीन वेद है। ऋग्वेद को तो स्तुतियों का संग्रह कहा जाता है। तो संगीत का वेद कौन सा है? संगीत का वेद आपका सामवेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉटलाइन क्या है? एक विद्युत तार है, एक दूरसंचार कड़ी है, हार्ड डिस्क है या फिर मोडेम है। तो हॉटलाइन क्या है? एक दूरसंचार कड़ी है। इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेक्स्ट दिया गया है कि बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जापान, कनाडा, स्पेन या फिर यूएसए। तो बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? स्पेन का राष्ट्रीय खेल है। और स्पेन की राजधानी क्या है? स्पेन की राजधानी मैड्रिड। कनाडा की राजधानी ओटावा है। जापान की राजधानी की हम बात कर चुके हैं, टोक्यो। इसके अलावा जापान को क्या कहा जाता है? जापान को उगते सूर्य का देश कहा जाता है, इसकी अभी अभी चर्चा की है। इसके अलावा जापान को एक नाम से और जाना जाता है, क्या नाम है? भूकंपों के देश के नाम से भी जापान को जाना जाता है। यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी क्या है? वॉशिंगटन डीसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहू किस राज्य का परंपरागत नृत्य है? बिहार, असम, पंजाब या इनमें से कोई नहीं। तो बिहू किस राज्य का डांस है? आपके असम का डांस है। इसके अलावा असम में क्या फेमस है? असम का आपका कामाख्या देवी का मंदिर फेमस है। इसके अलावा असम का काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान फेमस है, जो कि किसके लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा मानस अभ्यारण्य भी कहाँ पर है? असम में है। नेक्स्ट दिया गया है कि लंदन किस नदी के किनारे स्थापित है? जेम्स, टेम्स, हेम्स या थेम्स। तो लंदन किस नदी के किनारे स्थित है? आपके टेम्स नदी के किनारे है। ऑप्शन नंबर बी राइट होने वाला है यहाँ पे। नेक्स्ट दिया गया कि नक्शे का प्रयोग क्या खोजने में किया जाता है? दूरी, दिशा, लंबाई या उपरोक्त सभी। तो नक्शे से क्या खोजा जाता है? दूरी भी खोजी जा सकती है, दिशा भी खोजी जा सकती है और लंबाई भी खोजी जा सकती है। ऑप्शन नंबर क्या राइट हो जाएगा? डी राइट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। भारतीय सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन है? ये क्वेश्चन पिछले पेपर में भी आया था और आपको बताया गया है कि तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? भारत का राष्ट्रपति होता है। और भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा इस क्वेश्चन का। यहाँ पे दिया गया सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश तो वर्तमान में कौन है? जस्टिस एन वी रमन्ना सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश है। और लोकसभा के अध्यक्ष ओम बिरला है, जो कहाँ से सांसद है? राजस्थान के कोटा बूंदी से सांसद है।
नेक्स्ट दिया गया कि विश्व में सबसे गहरा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अरब सागर या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे गहरा महासागर आपका प्रशांत महासागर है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। और प्रशांत महासागर और अटलांटिक सागर को कौन सी नहर जोड़ती है? प्रशांत महासागर और अटलांटिक सागर को आपकी पनामा नहर जोड़ती है। नेक्स्ट दिया गया कि भारत ने गोवा को पुर्तगालियों से कब आज़ाद करवाया था? यह आपको पिछले पेपर में बताया था कि जब वहाँ पे क्वेश्चन पूछा था कि भारत कब स्वतंत्र हुआ था, उस समय मैंने बताया था कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ था, परंतु गोवा उन्नीस सौ इकसठ में स्वतंत्र हुआ था। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। तो गोवा पर अधिकार पुर्तगालियों का कब हुआ था? तो यह हुआ था आपका पंद्रह सौ दस में। पुर्तगाली व्यक्ति कौन था गोवा पर अधिकार करने वाला? भारत आने वाला तो वास्को डी गामा था, परंतु गोवा पर अधिकार करने वाला कौन था? पुर्तगालियों का नेता था उस समय अल्फांसो डी अल्बुकर्क। और गोवा किससे छीना था? उसने बीजापुर के राजा यूसुफ आदिल शाह से छीना था। और बीजापुर का राजा जो पुर्तगाली यात्री वास्को डी गामा के स्वागत के लिए गया था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था जमोरिन। ध्यान रखना, यह क्वेश्चन भी पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? पेरिस किसकी राजधानी है? फ्रांस की राजधानी है। पेरिस को क्या कहा जाता है? सूरा व सुंदरियों का शहर कहा जाता है। चैंपियन शराब के लिए फेमस शहर कौन सा है? पेरिस है। इसके अलावा आपके 2024 के ओलंपिक खेल भी कहाँ पर आयोजित होने वाले हैं? फ्रांस की राजधानी पेरिस में होने वाले हैं। और इस क्वेश्चन का right answer option number A होगा कि पेरिस किस नदी के किनारे स्थित है? सीन नदी के किनारे स्थित है। नेशनल बॉटनिकल गार्डन किस शहर में स्थित है? लखनऊ, रेवा, जयपुर या इनमें से कोई नहीं। तो नेशनल बॉटनिकल गार्डन किस शहर में है? आपके उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। जयपुर किसकी राजधानी है? अभी अभी हमने पेरिस की चर्चा की है, तो भारत का पेरिस या पूर्व का पेरिस किसे कहा जाता है? जयपुर को कहा जाता है। और जयपुर आपके राजस्थान की राजधानी है। एच वन एन वन क्या है? खांसी, बर्ड फ्लू, स्वाइन फ्लू या इनमें से कोई नहीं। तो H one N one virus है स्वाइन फ्लू का, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। तो ये थे आपके जीके के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनसे संबंधित तथ्य। आशा है आपके आसानी से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम करने वाले साइंस के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो विज्ञान का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आपके सामने दिया गया कि एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क कौन है। यह कंटिन्यू तीन पेपरों में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। कौन सा होगा यहाँ पे? एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइट है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। या ऐसा पूछता बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का अयस्क है। हास्य गैस कौन सी है, हंसाने वाली गैस कौन सी है? एन टू ओ जिसका सूत्र है, क्या होगी? नाइट्रस ऑक्साइड होगी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। यदि सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, जहां पर जहरीली गैसों का नाम आए तो इन दोनों का सबसे ऊपर आता है, ध्यान रखना, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड अग्निशामक गैस होती है, आग बुझाने के काम आती है। इसके अलावा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कहा जाता है? शुष्क बर्फ या ड्राई आइस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह आ गया लो, आग बुझाने के लिए कौन सी गैस काम में आती है? अग्निशामक गैस कौन सी होती है? कार्बन डाइऑक्साइड होती है, अभी अभी हमने चर्चा की है, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे।
कौन सा स्तनपायी अंडे देता है? चमगादड़, कंगारू, चिड़िया या डक ब्लड ब्लड प्लेटिपस? तो इसका ऑप्शन नंबर डी राइट होगा, डक ब्लड प्लेटिपस ये अंडा देता है और स्तनपायी है। चमगादड़ एकमात्र ऐसा स्तनपायी है जो उड़ने में सक्षम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेपेरोस्कोपी का संबंध किससे है? रेडारस ऊतक विज्ञान, लेजर बीम का अध्ययन या सर्जरी और रोग की जांच? तो लेपेरोस्कोपी का संबंध किससे होगा? सर्जरी और रोगों की जांच से होगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट दिया गया है कि द्रव्य की चतुर्थ अवस्था कौन सी है? ठोस, तरल, प्लाज्मा या गैस? तो द्रव्य के या प्रत्येक पदार्थ की तीन अवस्थाएं होती है, ठीक है, ठोस, तरल और गैस। चौथी अवस्था है प्लाज्मा और एक पांचवी अवस्था और है, ध्यान रखना, जिसका नाम है बी ई सी, एक वैज्ञानिक के नाम पर है जिसका नाम है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, और ये क्या है? पदार्थ की पांचवी अवस्था है। चौथी है plasma, option number C right होगा यहाँ पे। नेक्स्ट दिया गया कि निम्न में से कौन सा मिश्रित उर्वरक है? Urea, ammonium sulphate, C A M या एन पी के। तो मिश्रित उर्वरक कौन सा है इनमें से? एन पी के है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट दिया गया कि गाय के दूध में कौन सा विटामिन होता है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो विटामिन डी तो आपके सूर्य की धूप से प्राप्त होता है और स्वपोषित विटामिन होता है मानव शरीर में विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स रोग होता है। विटामिन सी ऐसा विटामिन है जिसका कोई मांसाहारी स्रोत नहीं है, खट्टे फलों में सर्वाधिक होता है। इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है और विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग होता है। अब आपके प्रश्न में पूछा कि गाय के दूध में कौन सा विटामिन होता है, तो विटामिन ए होता है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। टाइफाइड किस हिस्से को प्रभावित करता है? यकृत, फेफड़ा, पेट या आंत? तो टाइफाइड आपके आंतों को प्रभावित करता है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। किस दांत के तीन जड़ें होती है? मोलर, प्रीमोलर, इंसीजर या केनाइन? तो आपके कितने प्रकार के दांत होते हैं? चार प्रकार के दांत होते हैं। कौन कौन से? कृतनक, रदनक, चवर्णक और अग्रचवर्णक, ठीक है, जिन्हें हम क्या कह सकते हैं? केनाइन, इंसीजर, मोलर और प्रीमोलर कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपके चवर्णक दांत होते हैं उनके तीन जड़ें होती है, जिन्हें हम मोलर कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा यहाँ पे। निम्न में से किसके पाचन में लार मदद करती है? प्रोटीन, वसा, रेशा या फिर स्टार्च? तो लार किसके पाचन में मदद करती है? स्टार्च या मंड के पाचन में मदद करती है, ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। निकट दृष्टि दोष किस कारण से होता है? आइरिस के स्थान बदलने से, कमजोर मांसपेशी से, आंखों के पुतली के आकार में परिवर्तन के से या फिर रेटिना की कमजोरी से। तो निकट दृष्टि दोष आपके आंखों के पुतली के आकार के परिवर्तन से होता है, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। और निकट दृष्टि दोष के रोगी को कौन से लेंस का चश्मा दिया जाता है? तो ये अवतल लेंस के चश्मा दिया जाता है। और दूरदृष्टि वालों को किसका दिया जाता है? उत्तल लेंस का दिया जाता है, ध्यान रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य के मस्तिष्क का औसत वजन कितना होता है? लगभग साढ़े चौदह सौ ग्राम होता है। यहाँ पे साढ़े चौदह सौ ग्राम के लगभग दिया गया, पंद्रह सौ ग्राम दिया गया तो पंद्रह सौ राइट हो जाएगा। वैसे साढ़े चौदह सौ होता तो वो ज़्यादा सही होता। निम्न में से कौन सा संक्रामक रोग हवा से फैलता है? प्लेग, टाइफाइड, तपेदिक या फिर हैजा? तो यहाँ पे हवा से फैलने वाला कौन सा है? तपेदिक है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। हैजा किससे होता है? हैजा आपके दूषित जल से होता है। पानी का अधिकतम घनत्व कितना होता है? पानी का अधिकतम घनत्व आप सभी जानते हो चार डिग्री सेल्सियस होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। सौ डिग्री पर तो पानी का क्वथनांक होता है और जीरो डिग्री पर क्या होता है? पानी जमता है। तो ये थे आपके साइंस के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब हम गणित के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करने वाले विद कॉन्सेप्ट और विद ट्रिक के साथ। तो यहाँ पे दिया गया पहला प्रश्न, एक आयताकार मैदान का क्षेत्रफल दिया गया बारह हजार पाँच सौ वर्ग मीटर, जिसकी लंबाई एक सौ पच्चीस मीटर है, तो चौड़ाई आपको ज्ञात करनी है। तो इसमें कोई भी ट्रिक नहीं लगेगी, सीधा सीधा दिया गया आयत का क्षेत्रफल आप सभी को पता, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो लंबाई एक सौ पच्चीस दी गई है और चौड़ाई हमें क्या करनी है, ज्ञात करनी है, बराबर हमारे पास दिया गया बारह हजार पाँच सौ, ठीक है। तो ये क्या है, एक सौ पच्चीस इस और गुणा में पक्षांतरण कर देंगे तो भाग में, तो एक सौ पच्चीस का भाग कितनी बार जाएगा, एक सौ पच्चीस से एक सौ पच्चीस एक बार जाएगा, और दो जीरो उतार देंगे तो कितनी हो जाएगी चौड़ाई, सौ मीटर हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि 10, 20 अक्ष और 40 समानुपात में है तो अक्ष का मान आपको ज्ञात करना। समानुपात का मतलब ये इस प्रकार बोल रहा है कि दस अनुपात बीस समानुपात क्या दिया गया, अक्ष अनुपात चालीस, ठीक है। अब आपको पता है कौन सा ट्रिक लगेगा यहाँ पे कि बाह्य पदों का गुणनफल बराबर आंतरिक पदों का गुणनफल, ठीक है। तो आंतरिक पद कौन से होंगे, बीस इंटू एक्स, तो बीस एक्स बराबर बाह्य पद कौन से हो जाएंगे, चालीस इंटू दस, ठीक है। तो चालीस से बीस से चालीस कितनी बार कट जाएंगे, दो बार कट जाएंगे, और दस को दो से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा बीस। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि यदि दस जनवरी दो हज़ार चार को मंगलवार था तो दस जनवरी दो हज़ार पाँच को कौन सा वार होगा। देखिए जब सामान्य वर्ष होता हो ना, साधारण वर्ष, तो साधारण वर्ष से अगले वर्ष में जाने के लिए हमें एक दिन बढ़ाना हो, होता है। जैसे दस जनवरी दो हज़ार चार को क्या है, मंगलवार है, तो दस जनवरी दो हज़ार पाँच को क्या होना चाहिए, एक दिन आगे यानी बुधवार होना चाहिए। परंतु यहाँ पे बुधवार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि दो हज़ार चार क्या सामान्य वर्ष नहीं है, लीप वर्ष है, और लीप वर्ष में फरवरी कितने दिन की होती है, उनतीस दिन की होती है। तो ऐसी स्थिति में हमें दो दिन बढ़ाने होंगे। मंगलवार से क्या हो जाएगा, बुधवार, और फिर क्या हो जाएगा, गुरुवार होगा यहाँ पे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट दिया गया कि एक साइकिल चालक की चाल 12 किलोमीटर प्रति घंटे है, तो चाल मीटर प्रति मिनट में ज्ञात करनी है, मीटर प्रति सेकंड में नहीं। यदि मीटर प्रति सेकंड में होती सीधा सीधा हम कॉन्सेप्ट के आधार पर पाँच बटे अठारह से गुणा करवा देते, क्योंकि क्या होता है एक हज़ार बटा छत्तीस सौ जिसे हम काट कर सरल कर लेते हैं पाँच बटा अठारह आते। परंतु यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे मीटर तो हज़ार है, किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए हज़ार हो जाएगा, परंतु प्रति मिनट है, सेकंड नहीं है। एक घंटे में कितनी मिनट होती है? साठ मिनट होती है और सेकंड छत्तीस सौ होती है, इसीलिए छत्तीस सौ का भाग देते हैं। तो हमें क्या करना होगा, केवल साठ का भाग देना होगा। जीरो से जीरो कट जाएगा, छः से बारह दो बार कटेगा, दो को सौ से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो सौ मीटर प्रति मिनट होगा। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक चाल किलोमीटर प्रति घंटा है किसके बराबर? अभी अभी बताया आपको किसके बराबर होगी, हज़ार बटे छत्तीस सौ के बराबर, ठीक है। और हम क्या करते हैं, पाँच बटे अठारह क्यों लिखते हैं कि दो जीरो से दो जीरो काटते हैं, दस बटे छत्तीस को दो से काटते हैं पाँच बटे अठारह, इसीलिए हम पाँच बटे अठारह से गुणा करवाते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से अठारह केलों का मूल्य ज्ञात करना। चार रुपये प्रति दर्जन दिया गया, एक दर्जन में कितने केले होते हैं, बारह केले होते हैं। तो ये बोल रहा है कि बारह केलों का मूल्य चार चार रुपये है, तो चार बटे बारह हो जाएगा एक केले का, और अठारह का कितना होगा, अठारह से गुणा करवा देंगे। छः के पहाड़े से अठारह तीन बार कटेगा और बारह दो बार कटेगा। दो के पहाड़े से चार कितनी बार कट जाएगा, दो बार कट जाएगा, ठीक है। और दो को तीन से गुणा करेंगे तो कितना होगा, छः रुपये होगा अठारह केलों का मूल्य। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। आशा है ये क्वेश्चन आपके आसानी से समझ में आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत शानदार और बार बार पूछा गया क्वेश्चन है कि यदि बारह आदमी अथवा अठारह औरतें एक खेत की कटाई चौदह दिनों में करते हैं तो आठ आदमी और सोलह औरतें मिलकर कितने दिनों में कटाई करेंगे। तो यहाँ पे दो शब्द दिया गया है, या एक तो दिया गया और, एक दिया गया अथवा। इन दोनों में आपको अंतर ध्यान रखना है। अथवा का मतलब है या तो बारह आदमियों से काम करवा लो या अठारह औरतों से काम करवा लो। इसे हम ऐसे ही बोल सकते हैं, अठारह औरतें एक खेत की कटाई चौदह दिन में करती हैं, या फिर हम बोल सकते हैं बारह आदमी एक खेत की कटाई चौदह दिन में कर सकते हैं, अलग अलग बोल सकते हैं। परंतु यहाँ पे आठ आदमी और सोलह औरतें साथ मिलकर काम करती हैं। तो ऐसी स्थिति में हम क्या कह सकते हैं कि बारह आदमी अठारह औरतों के बराबर काम करता है, तो एक आदमी कितनी औरतों के बराबर काम करेगा, अठारह बटे बारह। छः से काट लेंगे तीन और छः से काट लेंगे दो, तो एक आदमी तीन बटे दो औरतों के बराबर काम करता है। तो अब हम आदमियों को छोड़ देंगे, केवल औरतें लेंगे। अठारह औरतें एक खेत की कटाई चौदह दिन में करती है, तो एक औरत कितने में करेगी, अठारह इंटू चौदह। अब आगे क्या दिया गया, आदमी छोड़ना और केवल औरतें लेनी, परंतु यहाँ पे आठ आदमी और सोलह औरतें साथ मिलकर करती है, तो एक आदमी तीन बटे दो के बराबर करता है, तो आठ आदमी कितने के बराबर करेगा, आठ से गुणा करवा देंगे, कितनी बार कटेगा, चार, चार तीन बारह। तो आठ आदमियों को हम लिख सकते हैं बारह औरतें और सोलह औरतें, कितनी हो गई, अट्ठाईस औरतें कितने दिनों में करेगी, तो अट्ठाईस का भाग देंगे, चौदह एकम चौदह, चौदह दूने अट्ठाईस, दो का भाग अठारह में नौ बार जाएगा, तो नौ दिनों में करेगी। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा। आशा है ये क्वेश्चन आपके आसानी से समझ में आ गया होगा और इस प्रकार के जैसे ही क्वेश्चन आए आपको इसी तरीके से करने होंगे ताकि आसानी से सरल हो जाए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांच छात्रों की लंबाई दी गई है क्रमशः तीस, चालीस, पचास, साठ और सत्तर, तो आपको औसत लंबाई ज्ञात करनी है, ठीक है। तो औसत का सूत्र आप सभी जानते हो, राशियों का योग बटा संख्या, तो योग करना है और संख्या का भाग देना। योग कितना हो जाएगा, तीस और चालीस कितने होते हैं, सत्तर, सत्तर और पचास कितने हो जाएंगे, एक सौ बीस, एक सौ बीस और साठ हो जाएंगे एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी और सत्तर हो जाएंगे दो सौ पचास। कितनी संख्याएं हो गई, एक दो तीन चार और पाँच है, तो पाँच का भाग दे दो। पाँच से दो सौ पचास कितनी बार घटेगा, पाँच पंजे पच्चीस, पचास बार घटेगा, तो इनका औसत कितनी आएगी, पचास आएगी। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने प्रतिशत दर पर एक राशि आठ वर्ष में दुगुनी हो जाएगी? तो आपको क्या करना, राशि कितने गुनी हो रही है, दो गुनी हो रही है, जितने गुनी हो रही है उसमें से एक कम कर दो, तो दो माइनस एक बट्टे कितना दिया गया, समय या दर जो भी दिया गया, समय दिया गया तो समय का भाग दे दो और सौ से गुणा कर दो, दर निकल कर आ जाएगी। और यदि दर दी गई होती तो दर का भाग देते, सौ से गुणा करते तो समय निकल जाता, ठीक है। दो में से एक घटाएंगे, एक बटे आठ इंटू क्या कर देंगे, सौ, ठीक है। सौ में आठ का भाग देंगे कितनी बार जाएगा, बारह अट्ठे छियानवे, दशमलव लगेगा चार, शेष फल बचेंगे जीरो उतारेंगे, पाँच अट्ठे चालीस, बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत क्या आएगी, दर आएगी। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। कॉन्सेप्ट की बात करें तो एक राशि सौ रुपये है और ब्याज से कितनी हो जाएगी, दो सौ हो जाएगी, दुगुनी का मतलब तो ब्याज कितना हो गया, सौ रुपये हो गया, ठीक है। और साधारण ब्याज किसके बराबर होता है, दर प्रतिशत के बराबर होता है, ठीक है। तो दर प्रतिशत यानी दर इंटू समय के गुणनफल के बराबर, तो समय दिया गया आठ, तो आठ का भाग देंगे तो दर निकल कर आ जाएगी बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि एक आदमी एक खिलौना सौ रुपये हज़ार रुपये में खरीदता, सॉरी, और उसे पंद्रह सौ रुपये में बेचता, तो लाभ प्रतिशत कितने रुपए का लाभ हो रहा, हज़ार में खरीदा, पंद्रह सौ में बेचा, पाँच सौ रुपये का लाभ हुआ। और लाभ हमेशा किस पर होता है, लाभ और हानि हमेशा क्रय मूल्य पर होती है, इसीलिए लाभ प्रतिशत का सूत्र होता है लाभ बटा क्रय मूल्य इंटू सौ। तो क्रय मूल्य का भाग देना है इंटू क्या करना है, सौ से गुणा करवाना है। दो जीरो से दो जीरो, पाँच एकम पाँच और पाँच दूने दस, ठीक है। और दो का भाग सौ में कितनी बार जाएगा, पचास बार, तो पचास प्रतिशत का लाभ हुआ। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन घंटे पैंतालीस मिनट बराबर कितने सेकंड होते हैं, ठीक है। तो या तो आप सीधे कर सकते हो कि एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, छत्तीस सौ को तीन से गुणा करोगे, या फिर फिर क्या आप क्या करोगे, पैंतालीस को साठ से गुणा करोगे क्योंकि एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, या फिर आप इन सभी को मिनटों में बदल दो। तीन घंटे पैंतालीस मिनट है, तीन घंटे में कितने मिनट होगी, एक घंटे में साठ मिनट होती है, तीन घंटे में एक सौ अस्सी मिनट हो जाएगी, और पैंतालीस मिनट कितनी हो जाएगी, पैंतालीस मिनट हो जाएगी आपकी दो सौ पच्चीस। तो दो सौ पच्चीस मिनट है। अब इन्हें बदलना आपको सेकंड में, एक सेकंड में कितने, सॉरी एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड होते हैं, साठ से गुणा करवा दो, जीरो के जीरो उतार दो, छः पंजे तीस, छः दूने बारह और तीन हासिल के पंद्रह, छः दूने बारह और एक हासिल के तेरह, तो तेरह हज़ार पाँच सौ सेकेंड होगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सौ चालीस का तीस प्रतिशत बराबर आठ सौ चालीस का अक्ष प्रतिशत है, तो अक्ष का मान ज्ञात करना होगा। तो जितना एक सौ चालीस का तीस प्रतिशत है वो आठ सौ चालीस का कुछ प्रतिशत है, तो एक सौ चालीस का तीस प्रतिशत हमें निकालना पहले, ये कितना है।
तीस बट्टे क्या करना, सौ, ठीक है। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, चौदह तीन बयालीस। तो अब आपको बताना है कि बयालीस आठ सौ चालीस के कितने प्रतिशत है, ठीक है। तो बयालीस बट्टे कुल संख्या दी गई आठ सौ चालीस इंटू क्या कर देंगे, सौ से गुणा करवा देंगे। जीरो से जीरो, बयालीस एकम बयालीस, बयालीस दूने चौरासी, दो से दस कितनी बार घटेगा, पाँच बार, तो पाँच प्रतिशत होगा। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। एक सौ चालीस का तीस प्रतिशत और आठ सौ चालीस का पाँच प्रतिशत बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसका मान छः बटे बीस के बराबर है? तो जब भी भिन्न दी गई है और प्रतिशत की बात करता है तो सीधा सीधा सौ से गुणा करवा दो, ठीक है। जीरो से जीरो कट जाएगा, दो से छः तीन बार कटेगा, तीन को दस से गुणा करेंगे तीस प्रतिशत आएगा। ऑप्शन नंबर डी राइट होगा यहाँ पे। गुणनखंड के अनुसार चार हजार छियानवे का वर्गमूल ज्ञात करो। आपको कोई कॉपी चेक नहीं करेगा रब कार्य की कि आपने गुणनखंड विधि से किया या भाग विधि से किया या ट्रिक से किया, किसी भी विधि से कर सकते हो, ठीक है। आपको करना होगा इसे ट्रिक से, ठीक है। चार हजार छियानवे दिया गया, इसका वर्गमूल ट्रिक से क्या होगा, आपको बताया गया कि छः देखना इकाई का अंक किस किस में होता है। चार का वर्ग होता है सोलह, तो इसमें छः होता है और छः का वर्ग होता है छत्तीस, तो या तो चार का होगा या छः का होगा। एक अंक आपको छोड़ना। चालीस किसके नज़दीक है, पाँच का वर्ग पच्चीस होता, छः का छत्तीस होता, सात का गुण पचास ज़्यादा होता चालीस से, तो छः का लेंगे। तो या तो ये चौंसठ का होगा या छियासठ का होगा। आपके ऑप्शन में चौंसठ दिया गया है तो चौंसठ राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यदि दोनों होते तो हम क्या करते, पैंसठ का निकालते, और इकाई का अंक पाँच है तो निकालने का अपना तरीका कि पाँच के पच्चीस और छः को एक सात से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, बयालीस पच्चीस। तो बयालीस पच्चीस से तो चार हज़ार छियानवे कम है तो चौंसठ के होंगे। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। आशा है आपके आसानी से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन और गणित का लास्ट क्वेश्चन करने वाले हैं, उसके बाद के पांच क्वेश्चन आपके रीजनिंग के होने वाले हैं। तो यहाँ पे दिया गया दो इंटू तीन इंटू पाँच और दिया गया तीन इंटू पाँच इंटू सात का एलसीएम ज्ञात करना है। तो ऐसी स्थिति में और घातांक की स्थिति में जब एलसीएम ज्ञात करना हो तो पहली संख्या तो जो दी गई है हूबहू उतारनी ही होगी, दो इंटू तीन इंटू पाँच। अब यहाँ पे देखिए तीन ने हमने इसमें ले लिया तो तीन कट जाएगा, पाँच भी इसमें ले लिए तो पाँच भी कट जाएगा, क्या बच गया एक सात, तो सात और उतार दो। तो दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सात क्या हो जाएगा, इनका एलसीएम हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। तो ये थे आज के गणित के पंद्रह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब नेक्स्ट पार्ट में हम पांच रीजनिंग के प्रश्नों की चर्चा करने वाले। रीजनिंग का पहला प्रश्न दिया गया, एक सीरीज का दिया गया और आगे का संख्या आपको ज्ञात करनी। सत्रह और इक्कीस कितने का अंतर है, चार का अंतर है, ठीक है। इक्कीस और तेईस दो का अंतर है। तो हमने देखा पहले चार का अंतर दिया गया, फिर इसके आधे अर्थात दो का अंतर दिया गया, दो का भाग देकर। तेईस और चार सत्ताईस, सत्ताईस और दो उनतीस, फिर से चार का और दो का, उनतीस और चार तैंतीस, अब दो का आना चाहिए परंतु तैंतीस और उनचालीस कितने का अंतर दिया गया, छः का। अब हमें क्या करना है, सीरीज बढ़ गई है, पहले चार दो में चल रही थी, अब छः का आ गया, तो हमें क्या करना, छः के आधे कितने होते हैं तीन, तो आगे तीन का अंतर देखना, तो उनतीस और तीन कितने होते हैं बयालीस, फिर आगे की संख्या पूछता तो बयालीस और छः होते हैं आपके अड़तालीस। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, निम्न प्रश्न में तीन शब्द दिए गए हैं, जो पहले दो शब्दों में किसी न किसी रूप से संबंध दिया गया और तीसरे शब्द का उसी प्रकार से आपको संबंध ज्ञात करना, ठीक है। छाता धूप, ठीक है, छाता किससे रक्षा करता है? हमारे धूप से रक्षा करती है। तो ओजोन किससे सुरक्षा करती है? ओजोन सूर्य से आने वाले पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी कोड में फार्मर को एक शब्द में कूटबद्ध किया गया तो उसी कोड में आगे जो शब्द दिया गया है आपके उसे किस प्रकार करना होगा। तो फार्मर को किस प्रकार लिखा, F A R M E R, तो इसमें लिखा आर ई एम, मतलब उल्टा लिखा आर ई एम, फिर लिखा आर ए एफ, उल्टा लिखा तो आगे वाले शब्द को भी हमें उल्टा लिखना, G I V A L E L, तो फिर हमें क्या लिखना होगा, एल ई एल, फिर यहाँ पे दिया गया ए, फिर वी आई और जी। किस ऑप्शन में L E L A V I G, L से शुरू भी एक ही हो रहा, तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है कि बी की माता ए की माता की पुत्री है, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि बी की माता ए की माता की पुत्री, ए की माता की पुत्री क्या हो गई, ए की बहन हो गई। तो यह कह सकता है कि बी की माता ए की बहन है, तो ए क्या हो गया, इसकी माता का भाई अर्थात मामा हो गया। तो ए बी का क्या हो गया, मामा हो गया, और बी ए का क्या हो गया, भांजा हो गया। पूछा क्या ए का बी से क्या संबंध है, ए बी का मामा है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन दिया गया आज का कि उदित होते सूर्य की ओर पीठ करके रेशम रेशमा चलना शुरू करती है। सूर्य किस दिशा में उदय होता है, यह उत्तर, यह दक्षिण, यह पूरब और यह पश्चिम, ठीक है। तो सूर्य आपके पूरब में उदय होता है लगभग, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है कि उदित होते सूर्य की ओर पीठ करके, पीठ करके चलेगा मतलब ये पश्चिम की ओर चलेगा, पश्चिम की ओर चलना शुरू किया। कुछ मिनट बाद बाएं घूम जाएगा, पश्चिम में चलता व्यक्ति बाएं घुमा कर किधर घूमेगा, ये दक्षिण में घूमेगा, ठीक है, दक्षिण में घूम जाएगा। तब वह थोड़ी देर बाद वह दाएं घूमता, फिर से दाएं मतलब फिर से पश्चिम में घूम गया, और फिर बाएं घूम जाता है, तो इस दिशा में घूम गया। तो अब यह किस दिशा में जा रहा है, थोड़ी देर में वह दाएं घूमता फिर बाएं घूम जाता, ठीक है। अब यह किस दिशा में जा रहा है, तो अब यह तो या तो यह दक्षिण में जा रहा है या फिर पश्चिम में जा रहा है, क्योंकि सूर्य हमेशा उत्तर और पूर्व दिशा के मध्य उदय होता है। तो या तो यह पश्चिम में जाएगा या दक्षिण में जाएगा, तो दक्षिण या पश्चिम इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा यहाँ पे। तो यह थे आज के वीडियो के पूरे 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यह आपकी आंसर की है, आप यहाँ से मिलान कर सकते हो, और ये सीरीज आपकी पार्ट दर पार्ट कंटिन्यू चलने वाली है। तो रोज़ाना समय पर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बार-बार कहने की आवश्यकता नहीं है आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।